तो दोस्तों जो भी आपर रीडिंग भी गल कर दे हैं तो सी हमेशा यहां आप शॉटकाट लब बेगा है यहां फिर किसे नो यह तरी किना फॉलो किता भी होना नहीं तो उन्हों रूजस देते तो सी जस्ट रूलू करके कोई टिपस नो देते तो उन्हों फॉलो करके फटा प्रेजंटेशन देविछ तो नोटेटेल ना जड़े मेरे रूल्स तो नो में पिछली वार सेंड किते सी उन्हों में इंप्लीमेंट करके दखोना है कि डिया कि चीजा दा खास त्यान रखना हुंदा बहुत सारे बच्चे है सोर्सिस कोलेक्ट ता कर लें बट उन्हों सर इंप्लीमेंट करके दखो तो नो फिर पता लगे भी एना दा रीडिंग देविच एक्चुल ची रोल की हुंदा हुनु एक्चुल देविच ग्रामर दे सारे रूल्स है जड़े आपा शॉट करके रखे हुए है प्रेजंटेशन दे थुरू ड्रेक्ली तो टाइमनी व होते हो सब्सक्राइब कर लो तांकि ओ वीडियो तो मेंसर ना हो जे स्टार्टिंग वाली करा लगो कि बोरिंग बिकॉस एजम आर वगयरा वाले रूल्स होनके तो शैर पता हुए उद्दू भी पहला मैं थोड़ा जाता हुनू बेसिक पार्ट आफ स्पीच जड़े आप इंप्लीमेंट अवर रीडिंग रूल्स इस वीडियो इंटो त्री पार्ट से में पहला विदास्ता तॉपिक तो तुसी समझ जुग होंगे वीडियो का दे ते हुन जा रही है तो पहला मैं तो नू रीडि दखा दां भी दे वान दे विच की डिसकस करांगे डे टू दे कर दे हो तो माइ पर्स्टल टिप्स जेडिया मैं देतिया हूं या रीडिंग से नू लाके पहला आप अन्धे तो स्टार्ट कर दे फिर आपा चलांगे डे वान दी वीडियो देविच डेटेल ना आपा कीडे कीडे चीच शानू इन्क्लिउड करना है तो ना दी एक्जा कई बार करा हानतो है तो अडर्ट रूलत सही हों लगा साहिए तो बाद कई बारी वर्ब थी फर्स्ट फर्म नहीं दी आंधे आंधी कई बार है जतो बाद अगे वीडियो दे विच रहे दानो दुखाँँगा Read the first line to catch the main idea Spelly line नो हमेशा read करना है तांकि तो नो topic दा पता लाग जेभी गल हो का दे ते रही है तुसी oh oh imagination लेके ही आवदा पैसे जग्ये लेके जाना है ते हमेशा reading दी जेटी भी blank button लग दे हूँ ओधो topic नो mind दे विच रख्या कुरे हूँ मैं केड़े, actual चेड़े का अरना relate करके word answer दे रहे है चेक which part of speech is required in the blank होना है नी तू तो बाद अग्ये वर्ब पाईया था नो उते तुसी फेर वर्ब लुब भी ने हो की चीज उते missing है पहला उनो identify करना होंदा understand the positive and negative tones बिलाइन जे positivity नो चल रहे है यह पहरा सारा ही negativity शो कर रहे है greenhouse gas emissions दे की नुकसान है यह वो तो अब्वियस्टे उन चीकिते कोई positivity आली गल नहीं होनी until and unless हो थे however government बहुत चंगा कर रही है कर रही हों कर रही है जिकर के गल को मसकरी but positivity negativity तो उन्हों पता होनी चाहिए है always use elimination method पटा पट एक आंसर मिल गया click करके अगले ते नहीं जाना हमेशा topics नो अपा सर्च करांगे ओंदे ते बाकी दे आंसर जेटे नहीं आ सकते और क्यों नहीं आउनगे ओ आपा जुरूर देखने है so जो में नहीं कार रहे है तो और फिर answers lose रहा सकते है stay tuned हले जेडी में चीज आप अगे करांगे में एक परी गो थू करांगे बिकॉज यह भी बहुत ज्यादा important है please skip ना करें don't select the random and new words try making some sense हना हमेशा सरा नमाजा वर्ड़ाय लगा दो do 50 passages a day 50 नहीं दे ता कट्टो गट 30 ता नू कर नहीं बैंगे update your vocabulary with the help of google images don't translate your into your mother tongue कई वर आपकी कादे भी आप वर्ड़ाता नू पताने तुसी की कादे गूगल translator अपन गीता उन्हों translate करके आप पंजाबी पाश आदेविच यह हिंदी पाश आदेविच अन्हों convert करके तुसी देख रहे हों so एचीज कदे नहीं करनी उन्हों Google image सर्च कालो जेता कोई नाउन है मेभी ओन्हों इमेज ता नू अग्या जेता सब तो सिद्धा हिख लिए रोजगा ता नू मैं आभी समझान दी मिनी रोड इंग्लिस समझान दी मिनी रोड नहीं ता ओन्धी डेफिनेशन पड़ो योग एक्चुल चे नाउन होना मीनिंग किया एज और जेटिव ओनना मीनिंग की बांद है तो एक वर्ड दे दो तेन टाइप से भी बन जान दी है अफ्र गेटिंग दी इस गो फॉर अचैडमी कॉलोकेशन लिस्ट अंडरस्टैनिंग फॉर हंडर डेली अकैडमी कॉलोकेशन लिस्ट ता नू ग्रामर सारी कलियर है तेर भ अचैडमी कॉलोकेशन लिस्ट नू भी आपर रीड जरूर करने बिकॉस ज़्यादा थर आंसर जोना थे बेस्ते ही हुंदे तो डे इंग्लिश नू लेकर अंडरस्टैनिंग ज़्यादा बद हुगी एस मैं वीडियो दे विच सारा कुछ डीपली एक्स्प्लेइन किता क्यों ज़्यादा जरूरी है मैं तो यह दासना जेड़ी नवी वीडियो में अपडेट करते हैं तुसी यह देख लिए ता नू चंगी लगी में भी तुसी एक को दो वीडियो अग्ये देखोंगे नहीं देखोंगे तुसे चैनल चाड़के अग्ये चले जाओंगे बट सब्सक्राइब करके बेल वाला इकरनों आपदो ते शेयर कर देखोंगे वीडियो जेड़े भी बच्चे पीटी कर रहे है बिकॉस एह हो जे सोर्सेज लबनें बहुत ऑखे सी खास कर जदो असी पढ़ते हुंदे सी सानू को एनी डिटेल ना दसनाला बंदा नहीं हुंद सानू लगता है भी हो जे सोर्सेज हर एक बच्चेता को पहुंचने है चाही दिया है बट मेर्या ट्राइए भी मैं तो अनू अथेंटिक वे ना सारा कुछ क्लियर ली समझा मां सो चल दें अपना फर्स्ट ते जेडी है एड्जेक्टिव एड्वर्ब नाउन ते वर्ब्स की हुंदे है तो नाउन की है रिप्रेजेंट साब प्लेस तिंग और आइडिया जे अपर डेटेल ना देखे तो नाउन तक्रीबन आठ टाइप दे हुंदे है नाउन वर्ब एड्जेक्टिव एड्वर्ब दी में एक डेटेल्ड वीडियो पाई होई है तो उसी ओ भी उपर चेक कर से तो जीजे तो मैं सफिक्सिस दसे होई है अभी वर्ड नू एंड तो देखे ता नू कि मैं पता लग जूगा भी ये वर्ड केडी टाइप द है नाउन है ये वर्ब है एड्जेक् पल दाऊंगे रडड ब्लू ग्रीन कलर हो गया ताज में होगा डॉग हो गया यह कुछ भी बट क्वालिफिकेशन डिफेमेशन हो गया साउंड आर्ट होबी कंप्यूटर जॉइ पॉप्यूलेशन सुसाइटी ये वर्ड अपनों नहीं पता लाग दे भी ये वर्ड है ठी जे कोई नवा वर्ड है तो उनू पता नहीं लगता हूँ किस केटेकरियुन बिलाउं करता है तो तो अनू चीज क्लियर हो जूगी यहा फिर जिदो वर्ड आ जाना है तुसे उन्दे नाल आई एंजी एडी यहां फिर वी वी टू वी तू वी त्री सर्च करके देखो तो अनू जे माइड़े विच कोई वर्ड आ रहे है ता मीन्स देट सवर्ब आल्सो क्योंकि एड्जेक्टिव्स भी है जड़े आई एंजी एडी वाले हूंदे है चलो अगे जा देया एड्जेक्टिव्स एक्चुल चाहं बेगी है जे तो नू नाउन ते वर्ब क्लियर है अगे एड्जेक्टिव वर्ब पता अलग गए वर्ब्स एक एक वर्ब भी है तो एक हुंदे है कोलेक्टिव जिवें की टर्ण आन ते लुक आफटर एक टाइप सुनी यह वर्ब्स एं जेता आनु लादा भी ज्यादा तो उसी दैप्त चे जाना जाने हो तो मैं एक ग्र सब्सक्राइब और मॉडिफाइज आनु प्रोवाइडिंग मोर डिटेल अबाउट इसे चीज नो नाम जिडी चीज विशेशन विशेशन विशेशता दासता है हैपी जिमें की ब्लू जेंटल फ्रेंडली कोल्ड इसा कोल्ड वाटर क्युमुलेटिव अप्रोच सुपोर्टिव आइडिया हुने आई वी इ तो बच्चे जटे पहला वीडियो देखते हुग ना नो पता लाग जू आई वी ई ओ यू एस वाले ता सिद्धे फड़े ज है यानि कि एक एक्शन है जड़ा उन्धी विशेषता कि में एक्शन किता जाना है मौडिफाइज आ वर्ब ज्यादा डिटेल चे जानांगे अग्गे ओ एडवर्ब्स नू या फिर अजेक्टिव्स नू भी मौडिफाइज कर दना इनना देफसे चे ना जाओ सिरफ वर् इते ही आउगा यह वस वेरिंगा ब्लू शर्ट ठीक है ब्लू तो पहलना आगे वस वेरिंगा शर्ट ब्लू नहीं आउगा ठीक है बड़ जिड़ा एडवर्ब है एब बहुत जंप कर दना है अगे मैं एक्जामपल देना तो नो थो क्लियर हो जुगा आपा इते नमता मा वीडियो दे बिल्कुल एंड दे होते हैं मैं ए एंड आर्टिकल भी एक्स्प्लें किते हैं बिकाउज अपना रूल नमबर 9 & 10 बंद है वोगे विच मैंनो क्लियरली एक्स्प्लें किता हुया ते जे कोई बच्चे नू ए लगदा है भी एचिजा सा नू पाता है सरता थो टे दधा भचाले कोई वर्ड आगया नउन थे अर्टिकल भचाले जड़ा वर्ड आयां था ओगाण और आ अगे फिर दधा तो बात स्मार्ट फोन आ एचिजा ले नियू आ गया एजेक्टिव दा मैनी इन्नोवेटिव फीचोर्स मैनी देनलल फीचर लागया वचाले कि लग यह इनोवेटिव आई वी ए क्लियर या शी इस टेकिंग एन अड्वांस्ट कोर्स शी इस टेकिन गा कोर्स अड्वांस्ट कोर्स एक महोर जी ता नूं क्लियर दसन है एड्जेक्टिव एड्वर्ब दी पहचान है जेडी जिदो सेंटेंस ते विचे यूज हुंदे है तो दसनेंस बिलकुल क्लियर होगा बिना ब्लैंक तो जे तुसी पढ़के देखोंगे ता फिर ता नूं क्लियर ली हो जुगा भी हाँ थे अड्जेक्टिव एड्वर्ब भी यूज होगा उन मैं कर्मा भी यो बहुत स्यान है ते जिदो बहुत वर्ड यूज किता है बहुत ही ज्यादा थिख्या है यान कि बच के अगले दे चलिये दा अड्वांस लेवल ऑफ सॉफ्ट्वेर मेक्स सूटेबल पर परस्टनर अग्गे पढ़ी चलो हिस अड्वांस इसकिल्स हाइरिंग मैनेजर दादे नाल लग गया है थेखोंगा इम हाइरिं सम्वन एथ दा दे नाल क्लियर समझ दो भी दा ए ए ए ए जिदो तुसी रूल समझेगे ना ए ए ए ए एं दा वाला फिर तो में चीज़ां होर भी क्लियर हो जानेगे है अडवर्ब दी भी सेम जीज मैं दे चे एक्जामपल देती वर्ब आपानू सिंपल सेंटेंस पता ही है यानी हुंदा बट उनुदे नोट करता विया हुंदा एक्स्ट्रीमली अडवांस्ट क्विक्ली हुना देखो शी कम्प्लीट दा डवांस्ट कोर्स लेवल कोर्स एथे फुल स्टॉप भी लग सकता सी फिर पिछे लादा क्विक्ली यानी कि शी जे मैं हुन एथे देखा सब्सक्राइब तыт सुम्सक्राइब एक वियदुधा उसमेघार डवांस्टै लाऊंस्टै नोट हुन थोछन पॉसकर देख भी सब्सक्राइब नहीं समझे लगी नूँ डीपली समझ भी सकते हो फिर भी मैं तोडी help out कर सकते हैं जैता नहीं समझे लगी ता मैसेज कर सकते हो वाट्सट दो ते audio मैसेज कर दो मैंने मैं रिपलाइब दो हुगा हां जी फर्स्ट रूल तो आपा स्टार्ट कर दे हैं तुसी इद्धर राइट साइट कॉर्नर ते देख सकते हो रूल नमबर वन टू-3-4-5-6 तो रूल दी पीडिएफ हैगी है जेटा रूल ता नूँ चाहिदा तुसी स्किप कर करके समझ सकते हो जिता नूँ इथे नहीं समझेना चाहन देता तो नूँ टूदा रूल पाता है तो तुसी स्किप कर सकते हो स्टार मार्क दा मतलब हुंदा है जी हमेशे अपलिके बल नहीं हुंदा 90% हुंदा है क्योंकि इंग्लिश बहुत अड्वांस है कि ते भी कुछ रट्टे याली काल नहीं हो सकते है शी व B1, B2, B3 केड़े केड़े हुंदे है तो इंबर्टन तू इंबर्टन वा टालो नहीं हुगा रह अठीजां नहीं होगा है मिह estasник कंड़ लगांगे तो लिम्हें हु दूदा नू नो सर्फ दो रहेंगा औरो शुद्थ सम्सी बहुता नहीं हुगा है यहां इनिश या वो एक्साइट सी कभी और इसकिप करूगा मैं तो नो कहा सी ना सेंटेंस दे वेच आपाँ ने नेगेटिवीटी पॉजिटिवीटी फढ़नी है वो एक्साइटेड सी यो स्किप करना नहीं एक्साइट नहीं होनी ओ इनिशेट करना दे लिए एक्साइट हो अगला तू दे ना वर्बदी फर्स फंब भी आगी नाले आपान होना अंसर चेक भी करना आ गया भी तू जीड़ा हिंट जीदो आ जांद है ब्लैंक खुली तू देखो किते लग गया ओंदे ना जीड़ा वर्ड पे आ उन्हों लबबंदी कोशिश करो दा टीम वाज इगर फिर एक्साइटमेंड वाली गल हो रही है तू देश देर रिजल्स आफ दियर लेट टेस्ट एक्सपेरिमेंट तू एनलाइज ओना दे रिजल्स नू एनलाइज करना जीने फाइंडिंग्स ना उना आ गया प्लूरल प्रैमेरली सॉरी प्रीलिमिनरी अप्रोच जिमें आ होगा क्योंकि एड्जेक्टिव है कियर फुली नो एडवर्ब है आज दो हालांके नहीं सिर्फ एक्की अंसर आ गया तो उन्हें नहीं बता लगा दो ठीक है दा इनलाइज दो एनलाइज देर रिजल्स आफ देर लेटेस्ट एक्सपेरिमेंट और बहुत शाहिद सिगे औ और लॉजिक से जड़े तो उन्हें बहुत मदब पीटी किते ना किते तो और रीडिंग जभी आईक्यू चेक कर रहे है यहाप कहने है ना स्पीकिंग देविच हो चेक करता है तो दा वे आफ स्पीक जादा चेक पीता है नहीं किस तरीके ना बोल दें तुसी नेटिव ट जे तुसी चाओने ओ रीडिंग करनी ता वीडियो दे अंड तक बने रहे हो तू बी देना वर्ब दी थर्ड फार्म लग दी है चंडिशनल ने थे भी है गया जी देख लो एत्थे किते किते चाहिए है तू बी वर्ब दी थर्ड फार्म लबो नहीं आ सकती इस देजाइन तू बी डैश तू बी डिलीटिद अच भाश्य दिलीट करनी नहीं तू बी मैनेज इन तर्म्स आफ फीचर प्ट्चिनलिटी यह भाँज़ेए टो बी अड्वांस्ट इस दिजाइन तू बी अड्वांस्ट इन तू अडू अट्वाँ़े रिच्छ आ बी चांसल अंपन दी गोशिश कार दे एथो तक मैं ही रिकमेंड नी गार दा मैं कहना है फूल स्टॉप तक तुसी पड़ू ताकि तान्नू कंपेर टुदा ट्रेडीशनल अप्रोचेस यान की प्राणियों अप्रोचेस नाल जी आपनू कंप्लेयर करके देखिये ता हुने अंदे वे चांसल तुबी दे नाल वर्ब दी थर्ड फर्म रिफाइन लॉजिक नौ क्रेटिवली नौ तुबी प्रफाउड नौ तुबी किलिंग बिल्कुल भी नी इस रिसेर्च मैथर्ड अर प्रूबन तुबी रिफाइन किते गई है प्राणे मैथर्ड नालों हुन ओहो ज्यादा वदिया करते हैं रिफाइन डॉयल आप यूज किता कुकिंग जी नेक्स्ट प्लस वर्ब दी फर्स्ट फर्म या फिर वर्ब दी थर्ड फर्म इत्थे कंफ्यूजन सब तो बड़ी जड़े मजी बच्चे नूँ पचके देखलो तुसी आप चाती मार के देखलो आदे अंदर इसमार देनल किला तुसी कोंगे सर आई एन जी क्योंकि ओह ग्रामर दा स देफ्ट चली जांदे मैं चौनना है बिना ग्रामर सिखे और शॉर्ट काट्स नूँ इंप्लीमेंट करना तुसी सिख लोगा ना तुसी यही चौनने हो दा न्यू फर्नीचर इस डैश फोर देर मैक्सिमम कंफट नमें फर्नीचर नू की किता गया उन ना दे मैक्सिमम कं फर्नीचर मैनिफेक्ट्चर किता गया हां जी आपा टोन की लेखने यहां था था थर्ड फार्म यहां फिर आई एंजी थर्ड फार्म आई एंजी इंदे विच सारे एही लगये होगा इस डिजाइनिंग फॉर उबनी जन्द है नहीं यहां इना मतलब है आई एंजी वाली सेंटेंस जीटा फ्लोगन होना चाहिए यानिकि हुन फॉर दे नाल जुड़मा वर्ड होना चाहिए है कस्टमाइजड दा मीनिंग ता उन्नु शैद बहुत है उन्नों नहीं पता होना मैनेजड यां कस्टमाइज नहीं किता गया न में फर्नीचर नू उनना दे कंफर्ट कस्टमर नहीं चाहिए दा सी ओस तरिक्के नहीं बनाया गया उन्नों कस्टमाइज गिता गया मोटरसाइकल कस्टमाइजेशन गडियां दी कस्टमाइजेशन शैता नों बता होगी हुन एक रूल है जड़ा जगे बाय लगया होया तो अद्दू पहलना यस वर्ब दी थर्ड फ़र्म सो इथे आई एंजी कर दो बर देट नाउना आगया कर दो बर प्रोटेक्टिवली लवाई वाले की हुन दे है यस एड़ब्स कर दो बर प्लेड यां पोस्ट हुन कहानगे जी चैलेंजज़ देट आर प्लेड बाय दे रैपिडली इवाल्विंग टेक्नोलोजीज आर सिगनिफिकेंट हुन चैलेंज़ज़ नू प्ले किता है यां चैलेंज़ज़ नू पोस किता है यां ये ता न दस होगी ओ कॉलोकेशन ये तो देग्रामर दे रूल ने कले ने सेंस नहीं देती कॉलोकेशन ने भी सेंस देते हैं जेता उन्हों पोस्ट नहीं पता चैलेंज़ज़ आर पोस्ट एक कॉलोकेशन है तो उसी सर्च कर लेगरो नाल दी नाल नेक्स्ट इज एमार वाजवर्द दिना जे बाय लगया होया था पास्ट पार्टिस पला में जड़ा पखुने करके हटे हैं लगाओ जी केड़ा पॉल्ड प्रेंटेड मैनेज नहीं आओगा फर्स्ट फॉर्म आगी आवी लिगूगा लवई वाला अन्यू फर्नीचर इस डैश बाय दा आटेस्ट हुंते आंग देना है मैं ओही सेंटेंस के ओं रुपीट किता कि क्यों मैं यह थे वर्ड यूज करता आटेस्ट आटेस्ट ने ओनावे फर्नीचर नू की करता मैनेफेक्चर करता नॉर्मली यही दोंगे ना पेंटेड ने खिच्चे आनी किसे पासे शाइंड बाय नॉर्म पेंटेड बाय और मैनिफेक्चर बाय तो पेंटेड बाय दा आटेस्ट अन्यू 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 ने निफेक्चर करता अगले यह पर चाल दें हैं यह दो बाय जे बीन लगया होए ता जे ब्लैक आजे एज बाय प्लस यह बीन लगया होए आगे ब्लैक आजे ता पा वर्ब दिफर्स फ्रम ना आ आई एंजी लगा के देखांगे ज्यादा तरही आंसर होगा Smithsons have been dashed the movie stories for ages ages मा तो सदियां तो वो चीज़ कर दे आ रहे है has been done no has been created नहीं सदियां तो create कीते गए नहीं सदियां तो लगया होया for ages कम नहीं creative adjective आगया नहीं thinking आ सकदर देख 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 है Smithsons has been thinking the movie stories for ages सदियां तो उन्दे बारे सोची जाना है no volunteering volunteer करना की जाना है हाँ जीड़े आप बिना पैसे देते कुई काम करते है so आवी सकदा है magnifying उन्हों वड़ानी करदा पया उन्हों जूम इन निंग करदा पया आपने को सिर्फ एक ही रह गया volunteering okay Mary has been punished for his misbehavior उन्हों पुनिश्मेंट तिती गई है उन्हों इत्य त्यान देना भी has देना तुसी यह नहीं लबना has देना तुसी दस्यासी को वाला रूल ना बाकी दी लाइन बाढ़के देखियो sentence नो मैं कहना होने full stop तक पड़ो has been punished सिद्धा लगया हुए अजड़ा परूल कर रहे है has been देना वर्ब दे third form लगी हुए है so means to say एथे verb दी third form भी आजन दी है sorry मैं थे लिखना पूल गया सीगा Mary has been dash punished for his misbehavior Mary has been पुनिश्मेंट किस त्रीके ना लितीगी या पौच इस लपनी है sentence देविजे दो ब्लैक और देखिए अगला देखोजी अगला देखोजी as have had in our वर्ब दिफर्ट फार्म लगी है they in a विच्वे को दूब प्रैक्टिस कर वारे है just adjective adverbs भी आपने नान नाली चलने के थांग योदी दी रिखासल लगी हुए they have dashed the dash job in time they have dashed the job modify the job no justify the job no magnetic the job no creative the job grammarsely has been thinking the job सोच ने रहाओ जौब लूँ created the job conquered the job conquered मुन्दा किसे नोहरा रहा देना जांग लूब पज़त दे created the job have created the job dash job in time यहोजी जौब लूँने creative the time दे विच yes job देना अजर फिको चीना देना सर्क्रियेटिव जौब सुनिया मैं एहे ज़दा सुनिया गया ग्रेमर्स ली या फिर मॉडिफाई या फिर जेस्टिफेबल जौब में creative job लूँ ओने create कारता time दे मैरी हैज दैश परचेज़ दैट एक्पेंसिव डैश उन ओही चीज़ के लागी मैरी हैज परचेज़ थे नार वर्ब जिफर्ट कॉम लगई वही है त्याम लाग उन है जे नार जिफर्ट कॉम लगई वजा लेकिया होगा adverb has firstly या severely या curiously नहीं लिए नहीं परचेज़ गीति मैंने गदे लिखना परचेज़ लिखना परचेज़ नहीं होगी प्याहना दिकिया अग्पर लिखना नहीं नहीं परचेज़ गीतियगा तो curiously उन्हें परचेज़ के लिए अपना first answer आ गया curiously second that expensive आई वी ई लगया है मैं तो पहला है अपना अगे आगे अगे अगे अपना एंद आर्टिकल रूम्बर नाइन्थ ते टैंफ है जड़ा मैं कठ्थ है तो मैं एक्स्प्रेइन करन जा रहे हैं एहे चीज बहुत जड़ते आना सुनलों हाला कि एहे अड्यक्टिव डवर्ब द दस्वे नंबर ते आंदा से इसकार कि मैं दस्वे नंबर ते यहनू समझाया है आल्वेज यूज़ विद नाउन सब तो पहली चीज़े देखने वी जड़े तिन आर्टिकल्स है हमेशा नाम देनाल लगते है ए एन दा हुन तिना चिजांदार रोल अलग लग है बहुत समझो बिकाज इनने कले ने नहीं दसना तो नंबर नाउन लग जूगा तो नाउन जे पहा होँगा तब चाले एडजेक्टिव आज़े पहचान भी अगले आर्टिकल्स दे बेशते हम दिया भी ओके होजी आओगी अड़े इस यूज़ विद आ काउंटेबल सिंगुलर जन्हों भी तुसी ग्न सकते होँ ओने नाल यूज होगा तो secondly वोबल साुड तो स्टार्ट नहीं होना चाहिदा नाल नाउन लगगा जड़ा वोबल तो स्टार्ट नाउ हो थे जिदे पीछे एस नाल लगे तो जन्हों तुसी ग्न सकते हो तो ए वाटर नहीं लिख साथे ए एर नहीं देख सकते है ठीक है एन इस यूजड विद काउंटेबल सिंगुलर नाउन्स ओनली विद वॉबल्स होन एन ए जिड़ा यानि की ए तो बाद जिड़ा दूसरे बाकी दे वर्ट जागे वोबल आले वो सारे एन ना लग जानगे रूल सेम इंप्लिमेंट करता है क दा इस यूजड विद प्रॉप पर नाउन्स जिदो किसे भी चीज नू आपा थोड़ा जा हाइलाइट कार देने है ओहो दा ओंद एक यापा लगा देने है दा स्कूल लाइब्रेरी इदर सिंगलर और प्रूलर कोई मैटर नहीं दा हरेक ना लग जो काउंटेबल या उन डा रिख्यानल तेलेंटिट मूजीशन दाल अगया हूएगी उने बचाले हो दो वर्ड़ लगे हूएग कि मैड़ेक्टिव गदेजा कि ने काली चंपकदार स्फार ने प्रूंच होई सुख ac cie बट दा दे नाल हमेशा लगो। भीन मेरा नाौन के थे देवचा ड़े जड़े भी वर्ड आगे सारे अटेक्ट व है। ए तो बाद भी एही चीज। हॉंटिंग बूटिफुल मेलोडी, एक मेलोडी, एक तोन, धीक है। hauntingly beautiful sony hauntingly चलो melody देनाल लगया piano the old grand piano तो अगे देनाल लगया piano देनाल अगे former glory glory एक नाउन है former एक अजयक्तिव हो इंदेनाल नहीं लगया है because the butterfly sorry a butterfly एक तितली with wings colored wings wings लगये हुए है pluralize करें नहीं लगया थे नहीं लगया थे नहीं लगया थे नहीं लगया थे नहीं लगया है so wings देनाल एते अन कुछ भी लगया हुए the blossom graceful of the blossom new theory the new theory the renowned scientist the scientific community adjective लगया हुए the either प्याद है नहीं लगया थे नहीं लगया थे नहीं लगया है ठीक है adjective adverbs नाल ही तो इंग्लिश advance होंदी है तो बिणा तो no English the answers देने बहुत जगा ओखे होनगे so rule number 11 तो लेके वी तक है और मैं अगली वीडियो देविच पाऊंगा rule number 11 तो लेके वी तक है ओहुँ आप अगली वीडियो देविच शेयर करांगे day 1 दी वीडियो सी day 2 दी वीडियो चे 11 तो दस day 3 दी जड़ी वीडियो है ओंदे विच आप ट्वेंटी तो लेके 25 तो लेके 25 तो लेके बहुत ही जड़ा अडवांस देविच यूज हुंदे है वह बहुत ही जड़ा इंट्रेस्टेंग देविच नहीं आपानू पता सी टीचर्स रीवीओ है जड़ा उनू प्रेंट आउट कड़ा के सामने रखो जितो भी रीडिंग करते हो रूज नू कोड़े राखके समझन दी कोशिश करोंगे इंप्लिमेंट करोंगे ता पता लगूगा कले रट्टे चाड़के आएंग करके नहीं आद हो ने इंप्लिमेंट करना सिखो आज तो ही आवदी रीडिंग नू बिल्ट अप करोंगेंट करोंगे कुछ नहीं समय लगदा ता चीज जनू दैपने वेच देखो तो अग एक एक्जांपल देती होई है ता अनू वीडियो भी तुसी जरूर दे आएंगे तो नू एक्जांपल देख देखके पता लग जाए भी आपपर रीडिंग देरूल देनाल एक्जांपल नू इंप्लिमेंट के लिगा देया है तो स्टे ट्यून चैनल नू शेर सब्सक्राइब करना पूले हो